हेलो फ्रेंट सौगत अब के चैनल ड्रीम लेवन डॉक्टर में एक पर फिट से जो मैं इस वीडियो में कवर करने जो वाले हैं वह उने वाला है बिग बैच लिग का जिसको नाम है ड्रीम लेवन डॉक्टर आपको स्क्रीन पर नाम लिखावा दिखाई दी रहा होगा सेम नेम से हमारे टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरीचनल चैनल उससे कैसा जूड़ना आपको सिंप्ली करना क्या है वीड जिखान रखनी है टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के निचे कमेंट में जो लिंक दिया है उसी का यूस करना है तभी आप हमारे सही और ओरीजिनल चैनल के साथ जूड़ पाओगे तो वीडियो के दिये वे कमेंट या फिर वीडियो के दिस्क्रिप्श सकता है average score ठीक है तो आपको यह रहने वाली और दूसरी बात यह है एक night में चोन वाला जो टीम पहले टॉड़ जीते की definitely आपको दिखेगा कि balling करते वह वह पहले balling करेगी तो आपको यह चीज दिखने को मिलने वाली है क्योंकि बात में कोई भी टीम विंटर के टाइम प चार पांच छे साथ आठ एक दो तिन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा 14 मेंपर से स्कुएड है और इसमें से अगर देखोगे तो बड़े नाम एड़ किये गे जिसमें है निकॉलस पूरन और दूसरा है निक मैटिंसन यह दो बड़े प्लेर एड़ क है तो अब गए कोन है भार देलबर हुसेन जो कल लाश्ट मैच में इंजर्ड हो गए था वह में कहल से चार से शे वीक तक नहीं खेल पाएगा तो वह बाहर गया और दूसरा में भी सैब गौच बाहर हुआ है ठीक है तो उनकी जगह यह आ है तो यहां पर डेफिनिटली न मुझे रखतार टीम में जगहा मिलेगी और इवन निक मैडिंसन को क्योंकि दोनों ही टीटुनटी फर्म फॉर्माट के वन अब बोल सकते हूं निकॉल्यस पूर्म कताई सिंग आप जानते होंगे पर निक मैडिंसन भी बहुत बड़ीया प्लेयर है टीटुनटी फॉर्मै मुझे तो पुरा सेम दिख रहा है लास्ट मैडिंसन को किसकी जगा खिलाएंगे वह बड़ी सोचने वाली बात है यहां पर देखते हैं जहां मुझे नजर आता है एंडु फ्लेचर ओपन करते नजर आ रहा है में भी यहां पर शायद क्या पता निकॉल्यस पूर्ण को ए जा सकता है तो एक यह चेंज हो सकता है क्योंकि एंडु फ्लेचर दो मैच में स्टाटिंग तो मिली है बट इसको बड़ी इनिंग्स में कर बाया और से मिश्ट इन्स की तो 100 प्रसंट जगा फिक्स है और यहां पर बात करें कार्ट राइट की भी दें डंक की कर रहा है तो दंग की भी महान के चलो अलमॉस्ट एक से दन मैक्सवल की तो बस मुझे दो ही प्लेट जिटे जो भाड जाते हुए तो एंडु फ्लेचर की जगह निकॉलस पूरन है पर इतना कंफर्म हो कि 100% निकॉलस पूरन को जगा मिलने वाली है क्योंकि जो बंदा आइपल खेला भ अधिन्स प्लेट का अधिन्स इस पेशलिस्ट और बंदा बोल सकता हूं मैं तुम में बहुत बैस्ट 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 में अगर आगा ता अगर आपको शायद याद हो तो आई प्ल भी खेल चुगा यह मैं बैंगलवर की तरफ से तो अनिक अधिन्स टीट वंट का ही प् रता के अधिन्स बालएं प्लागर कंषण ही और यह उल्ट के और जिर्ट मेंट रहते हैं कि मेंडिन्स टीट के अधिन्स टीट फिर जैस्त काता है और ऊपन भी आपने करता है और अउपनन भी कर चुका है पहले तो धुक्त कर चुछा जाए तो यह सकता है कि टॉस्ट के बाद पर चल जाएगा बाकी है निकला नैंटन कल टनायल जो लाज मच नहीं कि लह था तो आने वाले एडम है गोजाने तो मुझे लाके देगा और बागी चार और गंपलेट करेंगा यह भी बॉलिंग कर वाल से एक दो विगेट एक्सपेक्टेट देन अपर लायम हैचर दिलबर हुसन की जगह को ना सकता लायम हैचर यह फिल लैंस मौरी में से किसी एक की जगह बन सकते हैं दोन भी फास्ट बॉलर है तो जो भी खेलेगा है यह पे इन दोनों मेंसे तो वह भी स्मॉल लिके लेमार लिपिक नहीं रहने वाला बागी एक लिन हिंकलिफ है जो यह पे लेफ्टम चैना मैंने लाइक कुल्दी प्यादव की बॉल्ड लालता है उसने हर मैंच में अलमस्ट एक विकेट निकाल के दिय नहीं करें वाला है यह बागी बात करें यह फोड़ी पिटाही हो रही है अच्छा बॉलर है बट अपर देखे तो सीजन अच्छे नहीं जा रहे है और मैंपी अपने संराइद एस थेडराबाद के लिए सो खेलते पर देखा होगा तर बेंड दॉंग कर यहां पहलता है त बाकि यहां पर मैक्सवल पाट-इम बालिंग कर रहा है बाकि आप यहां पर्फ इसकोछर के लिए क्या रहने वाला है यहां पर जोश इंग्लिश आपको ओपनिंग करते हैं इसका लाश्ट यह बहुत ज्यादा बढ़िया गया था और दूसरी बात करें इस यह भी है टेस्ट मैच जो हैं कि डॉमेस्टिक में सेंट्री लगा गया रहा है जोश इंग्लिश बहुत अच्छी फर्म में लाश्ट म अबर नियुज़लंड ओडी डी नाइट में मैच अगर वह खेले होंगे तो इसने बड़े प्लेयर भांग खेलने रहा है तो इसने बड़े प्लेयर वह खेलनी रहें रहें अच्छी नजर नहीं आया और में बीसी मैच में 15-20 अउपर रन मारें इनी तीन मैसे तो कॉलिन म नजर नहीं आरा और लास्माच मैच में अब बहुत करना क्योंकि फॉर्म में और जल्दी आउट भी हो गए ता तो यहां पर आपको तीम में तो लेकर जाना है क्योंकि दूख मुन्रो को कह सकते है कि Smalling में लेकर तो जाना तीव है बड़ेंग बड़ेंसी में शायद ना लेना जरूरी है कैप्टैंसी वाइस कैप्टैंसी शायद ना दो तो तो थिंक बैटर रहेगा भागी बात करें आप रहना जो एक लाग जो लाग जो इंगलेंटी टीट्वेंटी का जो वन अप बैश तो नहीं बहुलूंगा कि अभी अपने अपने अगर शायद इसको ख क्योंकि 1st round betting कर रहा है और ऐसा भी जो आपड़र एके अलजज गरता है अडे अडूर्ड ही स्सार मिन पर और मुझे रखता है कि वह तो करना अगर यह कि वालिकीं करता है और मुझेए कर आफ नहीं को टीम शुमल जाना क्योंकि तॉप आफ बार्टिंग करें तो सप्राइसिंग भी बालिंग सकता है जैसे बोलता है कि इंजरी वगेरा है तो उसने एक मैच में बॉलिंग भी कर सकता है बाकी बात करें जो महाली प्लस फिनिशर मैंने लिखा है महाली में अगर आप एक इसको याद आपको 45 बोलो क्या सबसे निटी फॉरन की मैच विनिंग इनिंग खिली ती इंडिया के इस महाली मे ठीज अगर बात करें अगर आपको यहाद और पर लुदिया कर सबसे हैं तो तो आपको इन भी आपको निखे पुरे टॉरनमेटर जबार बालिंग करते हुए तो मैं इन बैट्स अर इसा पिनिशर का रोल प्ले वाला है और मैज़िए और अगर लोग करने वहाली आप ले क्लासिक प्लेयर है बट यह क्लासिक फाइदा क्योंने इसको क्योंकि अब इतने सारे अब इस्टार प्लेयर खिलाओगे तो भी डिक्कत होने वाले पर मैं आपको उतना ही बोलूगा अब बहुत बार सतर सतर रन मनाया है तो बहुत बड़े अपलेयर और यह उस्टी बेस्ट मैं अच्छी बैटिंग करी बैटिंग करी कुछ रन मार गया और एक और बीडाला बट इसको स्मॉलिंग में नहीं लेने वाला देने आपर रहने वाला है यह जायरी जो कि मैंदा बहुत अच्छा फिल्डर भी है तो मैं यहां पर जायरी जाने वाला हूं विकेट टेकर बॉलर है अब पहले अच्छा विकेट टेकर बॉलर था बट रही नहीं इसकी बट इस्टिल बालुगा कि चार ओवर कंप्लेट करेगा जैसमें बॉलिंग करेगा एक दो विकेट कर बॉलर हो तो वहां पर लगी जाती बडुल टाल रहा है गारगी जाती हो उसकी दोड़ नेशने के लिए खिल तो बहुत बालर है और अपर पर निकल्ड बाल स्पेशलिश्ट ऐसालम स्पेशलिश्ट्र और इस में नचल बाल श्पहलदिंग इसमें फिंगर को मोड़के ड में इसको मैं जब से फॉलो गड़ता हूं का मान के चलू हर मैं एक निकाल के देने ही गड़ने के पास है बाकि जेस इन पर आप के रहे लेट आप और रहे लहा है और दूसरी बात किरे रहा है और इंडिया में जब इसका मैच हो था इंडिया वाथ जो चार विकड बी लेट यह प्रेशान भी करता है और यह पावर प्लेयर टाइप बॉलर नहीं करता तो आपको श्टार्टिंग के अपने तीन से चार वर पूरे डालते भी दिख जाएगा और मेभी तेरवा चौद यह सकता है कि अपने तीन वर कंप्लेट कर ले बागी तेरवा चौद वर में आके करता है यह करता नहीं है जैसे बैंडॉप बाकी मुझे लगता है कि टीम को एक्चेंज करना चाहिए और कर भी सकती है जो शाहिए मैथ कैली को लाना चाहिए यह पर हाड़ी की टीम शाहिए लाए तो ज्यादा बैटर रहागा क्योंकि देखो मैथ कैली बहुत बड़ी तो मैंकि टीम के पराद सो चाहिए बाकी ना चाहिए ज़ागारी को सियाए और भाकी है कृथिस पय स coler को टाहिए में उसलिए लगता है जो हागी तेम के लिवगता है ग्यान है तो मुझे लगता है वराई यह बहुत अच्छा गया है और भी इसे एक यह थेर दोसने का य तेस्ट मैच इसमें अभी एक मैना भी नहीं हुआ है तो बहुत है और अपनर प्लेयर है तो अपनर मुझे कोई और सपर दिखता नहीं तो श्याद यह बहार ही बैठेगा लास्ट माच की तरह और इसका तो मुझे चांस नजरी नहीं आता तो सबकुस जगते में अपके लिए बैलेंश टीम ना की कोशिश के लिए गार निकॉलस पूरन खिलाते टीम तो डेफिनिटली इसके लिए अलग टीम सोची भी है और यह भी डेफिनिटली मैंने क्या सोची टीम नहीं रखा है और जोश इंगलिश को बैंट दोनों को रखा अब पर अब और अच्छा बैटिंग कर दो कि अच्छा बैट्पर नहीं होता किसना किसी मैच में ज़रूर रचीनिग खेल जाता है बाकि फ्लेचर ओप्र तो क्योंकि रिजन यह कि ओपन पूरी 120 बॉले मिलती है चारटीं अच्छी मिल रहे है तो एक अच्छा गेम बना सकता है बाकि हिल्टन काट right के साथ जा रहा हूं बाकि निकलारकिन का बैटिंग और काफी नीचे हो रहा है और मेभी आज बाहर बैठ सकता है क्योंकि मैडिंसन बगेर आ गया तीम में बाकि बैंक्रोफ्ट का बैटिंग और नीचे अगर ऑपनिंग करता है तो यह दो प्लेश मैं सिर्फ लेनी पारा बाकि हापर जोई कलार क लेना चाहता हूं अब लेते हैं जायता ऐसा कर सकते हैं बैंड दंग की जगा ले सकते हैं पर जोई कलार को एक चेंजन के बाकि काट्राइट के साथ क्यों बाकि मैडिंसन की खिलेगा तो मैभी मैं अपको टीम मेले सकता है और डेफिनिटली अप ग्रेंटिवेंट प्रें अगर क्रेइट अवेलेबल हो तो मैं आप इस ताई की जगह ज्यादा प्रेफर करता हूं कि ज्यादा प्रेफर करता हूं मुझे विकेट टेकर बॉला लगता है विकेट देने ही कैपेवरेटी जादा है बड इस्टिल तील थी ठीक ओक बले रहे है और चार ओवर ये भी क करें पाइट अब चार फायद एक प्लेट बनता है कि अच्छी पेग बहरें डॉफ आपके लिए ग्राइन लिंग बनता है विके पावर बले में बालिंग करता तका बनेता नहीं है अगर अगर देफिनिटल ये लेता पर पावर प्ले में शायद एक दो विकेट कर सकते है कोई स्टार्टिंग में विकेड बाकी बाद में मुझे एक्सपेक्टेड यह नहीं है जुहूर खानी है बिलिश टैन लेक कार सीजन अच्छा जा नहीं रहा बाकी बात करें कल्टर नहीं अच्छा रहेगा निक क्या लिए ट्राइक करना बाकी नीचे देखोगे तो मुझे के लिए लिए ग्रैंट लिक रहेगा और को Support मिजे अच्छा नहीं आता है यह फिर भी नौ में अच्छा नहीं क इता सबस्छा यह फिर यहां मे संस्माल इ पूरान तो बैंट तंग का बैंटिंग और उपर नीचे हो सकता है तो चकर में ये सेफ रहागा वागी कैप्टन में नहीं है यहां पर लैन मैक्सल को मार्टिंटर ने सो किया वाइस कैप्टन अपके पास वाइस कैप्टन के लिए 2 पीच्छी है जिसमें है मीचलर मार्ष और कारवन मुणर को चाहो तो ट्राय कर सेथे बाट फ्रम में नहीं है बाके ड्री टीप मैंटिंट करी है अगर खेलते निक मैडिंसन और यहां पर निकॉलस पूरन तो मैंने क्या कर रहा है यहां पर बैंट दंग को द्रॉब कर दो निक दिन के लिए भी एनि कि अपर प्र मार्च लिए और मार्च जीन बãoर क्रोड़ा है जायर रिचर्सन लिया, फावाद एमद लिया, एच्जमप लिया और कल्टर नाइल लिया जो की बहुत ही और अफ दी बॉक्स प्लेयर बट बहुत कंसिस्टेंट और बहुत अच्छा बैट्समन है और विकेट केपर भी है इसी बहुत अच्छा गया इसी के टेश में सेंट्रीज लगा किया रहा है तो एक यह कारता आपको दिखाते यह थी ग्रेंड लिग की टीम पहली थी पहले बताई थी पहली तीम थी मॉली की यह यह जो थीरी तीम बताई बताई वो ग्रेंड लिग टैप है तो आप ऐसे यह नहीं आ सकते हो ठीक है आप कposition माता इक कपहस में तके प्लेयर अब ही it एक मुझे घर मेस्नकश करेगा। तो मुझे गट-feelings रहे है कि आध जॉशच आछ दूसरा है कि 38 अज गटार मृझे लगता है दे सकता है प्लस रन है प्लस कैच है और प्लस स्टंपिंग यह सब्सक्ड़ सकता है कि विकेट की पर है तो मुझे थोड़ी सी गट फीलिंग है जोड़ी इंगलिश पर बाकी देखते क्या करता है तो जोड़ी इंगलिश में रह सकते हैं पर बाकी बात करें यहां पर है ग्लैन मैक्सवेल ठीक ठाक पिक है कि तो 44 पॉइंट अगर बालिंग भी डाल रहा है अगर एक विकेट ले आता है और एक कैच कर लेता है और 25-30 रूझ मारता है तो आल रड़ी मज़ लगता है कि जादा पॉइंट दे सकता है तो यह रह सकते है ग्लैन मैक्सवेल बाकी बाकी बैंड नंक का थोड़ा कंफर्मेशन कंफर्म नी बोलाँ कि दो अगर निक मैड इंसन और आते हैं तो बैटिंग ओडर डेफिनिटली चेंज होगा तो चक्कर में मेरे जादा सेफ रहेगा नहीं तो यह थिंग आप बैंड नंक को थोड़ा हटा तो बैटर रहा है कि अगर वह आते तो दिक्कत रहेगी तो इसलिए मैं बात करते हैं मिचल मार्श को मैं क्यू बोल रहा हूं कि अगर बॉलिंग कर देता है एक विकेट लेता है तो और एक कैच करता है और 25-30-40 मारता है तो डेफिनिटली हमें एक अच्छा प्रॉफित दे सकते हैं मिचल मार्श को मैंने तीसरा इसले पिक करें बाकि दंग को हटा दू आप एक दो तीसरा मिचल मार्श अकर बॉलिंग बाकि बात करें यहां पर जायर रिचर्ट्स तीस मुझे रखता है कि अटलिस्ट एक विकेट तो निकाल कर देगा प्रस एक कैच और प्लस रण मारता है और अछा दिन रहा तो तीन विकेट निकाल सकता है तो चार प्लेर मेरे जो रहने वाले अच्छी पिक्स वह रहेगा जोश इंग्लिस, मैक्सवेल, मिचल महाश, जायर रिचर्ट सर्व, इन्वेश्ट इक्वल इन ओल प्लेट्स, तो मेले यह रहाएगा आपके लिए रिकमेंडेशन तो आपको सुमझा जाएगा कि मैंने किस बैसिस पे इनको स्लेक्ट किया है वो आपको समझाना जो रही है थ कि इस बाइवा जब भी रीट करूंगा टेलिग्राम चेनल किसे जोईन किरना वीडियो के नीचे जहां खमिक्राइब लिंध करते हैं वहां आपको मारे टेलिग्रम चलेuci lock मिल जागा Right जित्सक्रिप्चिन द कुन aa कमेंट मेरे तरही या ईसकर्टिप्सक्रीज या कि उट तो मिलते फिर एक नई वीडियो के साथ जहिन दोस्तो बाई बाई